Hello friends, आज हम बनाने जा रहे हैं घर में उपलब्ध सामग्री से मुँह में घुल जाने वाली पनीर की टेस्टी सब्ज़ी। तो इसके लिए हमें चाहिए एक बॉल टमाटर, एक बॉल प्याज और ये लहसुन, अदरक और मिर्च के कुछ टुकड़े और ये कुछ खड़े मसाले हैं जैसे तेज़पत्ता, ये का, काली मिर्च, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी। आप चाहे तो बड़ी इलायची का भी यूज कर सकते हैं और ये कटी हुई पनीर। तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए चढ़ा लिया है और उसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जब जीरा तड़कने लगे तो उसमें दो तेज़पत्ता डाल देंगे और ये खड़े मसाले डाल देंगे, जैसे काली मिर्च थी, छो, छोटी इलायची, दालचीनी। अगर आपको बड़ी इलायची का टेस्ट पसंद हो तो उसे भी डाल सकते हैं। उसके बाद हमने जो आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक टुकड़ा अदरक और दो से तीन हरी मिर्च को डाल लिया है। तीखा आप अपने अनुसार रख सकते हैं, अगर तीखा ज़्यादा पसंद हो तो मिर्ची की मात्रा बढ़ा दें। अब हम एक बाउल कटा प्याज डाल देंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा ही भूनना है। प्याज हल्का सा गुलाबी हो जाए बस तब तक ही, ताकि जब हम इसे पीसें तो इसका कलर काफ़ी अच्छा आए। जब हम इस तरीके से बनाते हैं तो पनीर की सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी लगती है। तो ये देखिए हमारा प्याज पारदर्शी हो चुका है। अब इसी वक्त हमने जो टमाटर काट के रखे हैं हमने उसे भी डाल देते हैं। हमने एक बॉल प्याज और एक बॉल ही टमाटर लिया है। आप चाहे तो इन दोनों की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हमारे टमाटर और प्याज अच्छे से गल जाएं तो इसके लिए हमने इसमें एक चुटकी नमक डाल दिया है, ताकि नमक से टमाटर अपना पानी छोड़ दे और जल्दी से जल्द गल जाए। तो इसके लिए हम एक मिनट के लिए इसे ढक देते हैं ताकि ये और जल्दी पक जाए। तो ये देखिए एक मिनट हो चुके हैं, पर अभी तक उतनी अच्छी तरीके से हमारे टमाटर नहीं गले हैं। तो हमने इसे फिर से एक मिनट के लिए ढक दिया है। अब देखिए हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं और प्याज भी गल चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ कर देंगे।
और उसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाएगा तभी हम इसे पीसेंगे, गरम-गरम में नहीं पीसेंगे वरना ये बाहर निकल जाएगा। तो ये देखिए हमने जो इसे भून रखा था प्याज टमाटर को, ये अब ठंडा हो चुका है। इसमें जो हमने खड़े मसाले डाले थे जैसे कि तेज़पत्ता और ये दालचीनी, इसके टुकड़ों को हम निकाल लेंगे क्योंकि ये पीसने में अच्छे से नहीं पीसते हैं। तो इन सभी को हम निकाल देंगे, बाकी मसालों को रहने देंगे, वो सब इसमें पीस जाते हैं। तो सिर्फ हम तेज़पत्ता और दालचीनी को निकाल देंगे और अब एक मिक्सर जार लेंगे, उसमें डालकर आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा करके पीस लें। अगर आपके ये मसाले कम है तो एक बार में पीस जाएगा और अगर ज़्यादा है तो आप इसे दो बार में करके पीसें। काफ़ी स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लें। तो ये देखिए हमने पेस्ट तैयार कर लिया है और इसे एक बर्तन में भी निकाल लिया है ताकि इसे फिर भूनने में आसानी हो। अब हमें इसे भूनना है तो इसके लिए हमने कढ़ाई चढ़ा लिया है और उसमें आप एक से दो चम्मच घी ले लें। आप चाहे तो अपना जो तेल आप खाने वाला यूज़ करते हैं उसे भी ले सकते हैं, पर अगर घी में बनाएंगे तो ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो जब घी गर्म हो जाए तभी हम मसालों को डालेंगे। तो ये देखिए घी पिघल रहा है। जब घी अच्छे से पिघल जाए तब हम इस हमने जो मसाले पीसे हैं प्याज और टमाटर के, उसे डालकर भून लेंगे। भूनते वक्त ही ये मसाले आधा भून चुके हैं तो हमें ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, बस इसके तेल छोड़ने तक हमें इसे भूनना है। अब इसी में हम बाकी बचे मसाले भी डाल देंगे। पहले आप इसे अच्छे से चला लें। इसी में हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच किचन किंग मसाला अगर आपके पास हो तो, और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और अब इन सभी मसालों को भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे। मसालों को आप तेज़ आंच पर ना भूनें, आंच को मीडियम ही रखें ताकि ये मसाले अच्छे से पकें। अगर आप तेज़ आंच पर पकाएंगे तो मसाले जल सकते हैं।
मसाले अच्छे से और जल्दी पक जाए तो इसके लिए आप आधे मिनट के लिए इसे ढक सकते हैं, चाहे तो इसे बिना ढके भी पका सकते हैं आप, पर ढक देंगे तो ये जल्दी पक जाएगा। अब जिस मिक्सर में हमने इसे पीसा था उसमें थोड़े मसाले लगे रहते हैं, तो आप उसी में पानी डालकर उसे धोकर अच्छे से उसी पानी को मसालों में डाल दें। ग्रेवी आप अपने अनुसार रख सकते हैं, पर ज़्यादा पतली ग्रेवी ना करें। पनीर की ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी होती है, वही अच्छी लगती है, तो आप ज़्यादा पानी ना यूज़ करें। और फिर से ढक दें। पंद्रह से बीस सेकंड के लिए ही ढकें, ज़्यादा देर ना ढकें। और फिर से मसालों को अच्छी तरह से चला लें ताकि मसाले नीचे से ना लगें। और अब इसमें हम एक से दो चम्मच केचप डाल देंगे। टोमेटो केचप है ये, इससे स्वाद काफ़ी बढ़िया आता है और कलर भी अच्छा आ जाता है। तो ये देखिए, हल्का सा मीठा डालने से ये पनीर का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। कुछ लोग इसमें चीनी का भी यूज करते हैं, पर हमने केचप का यूज किया है। इससे टेस्ट काफ़ी बढ़िया आता है। एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, मसालों ने पैन छोड़ना शुरू कर दिया है, यानी कि ये अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब इसी में हम आधा बाउल के करीब घर की मलाई डाल देंगे। आपके पास जो दूध आता है उसमें जो मलाई होती है आप उसका यूज़ कर सकते हैं, पर ताज़ी मलाई का यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। मसाले हमारे पक चुके हैं, बस ये क्रीम मिलाने भर आपको चलाना है ताकि ये क्रीम जो है अच्छे से मसालों में मिल जाए। आपको क्रीम डालने के बाद आपको ज़्यादा देर नहीं पकाना है। तो ये देखिए, मलाई भी काफ़ी अच्छी तरह से मसालों में मिल चुकी है और उबल भी रही है और मसाले अच्छे से पक चुके हैं क्योंकि ये पैन छोड़ने लगे हैं। तो अब इसी वक्त हम अपना पनीर इसमें डाल देंगे। अब आप कटे पनीर को इसमें डाल दीजिए और काफ़ी सावधानी से चलाइए क्योंकि पनीर टूट सकते हैं। आप चाहे तो पनीर को फ्राई करके भी इसमें डाल सकते हैं, पर अगर इस तरह से डालेंगे तो काफ़ी पनीर मुलायम होते हैं और खाते ही मुंह में घुल जाते हैं।
ये पनीर काफ़ी टेस्टी लगते हैं, एक बार आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें। ये रोटी या चावल किसी के भी साथ काफ़ी टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए हमारे पनीर रेडी हो चुके हैं। आप चाहे तो इसे एक मिनट के लिए ढक सकते हैं या चाहे तो इसी तरह से खुले में ही एक से दो बार इस तरह से चला दें। पनीर को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस पनीर डालने के बाद आप एक से दो मिनट चलाएं, इसे ज़्यादा देर ना रखें वरना ये कड़े हो जाएँगे। काफ़ी रबड़ की तरह इसमें खिंचाव आ जाएगा। तो हमारे टेस्टी लाजवाब मलाईदार मुंह में घुल जाने वाली पनीर रेडी हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, लाइक और शेयर का भी बटन दबा दें और मुंह में घुल जाने वाली पनीर का लुत्फ़ ज़रूर उठाएं और एक बार आप इसे इस तरह से बना के ज़रूर देखें। हमारी लाजवाब पनीर पराठे और चावल के साथ खाने के लिए तैयार है। आप इसे चाहे तो हरे धनिए और हरी मिर्ची से गार्निशिंग भी कर सकते हैं। तो हमारे टेस्टी लाजवाब मुंह में घुल जाने वाले पनीर खाने के लिए तैयार हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। Thank you.